गुड इवनिंग, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का आप सभी के अपने प्यारे ऑनलाइन चैनल Basic Siksha में। उम्मीद है कि आप बढ़िया होंगे, मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ को अच्छे और एक स्मूथ तरीके से जी रहे होंगे। तो जैसा कि मैंने आप लोगों के साथ प्रॉमिस किया था कि डिटेल्ड सिलेबस एनालिसिस के बाद मैं क्वेश्चन पेपर के एनालिसिस पे आऊंगा और आज मैं आप लोगों के सामने मौजूद हूं क्वेश्चन पेपर के एनालिसिस के साथ। कुछ बच्चों का डाउट आ रहा है, ठीक है, वो हमेशा कुछ बच्चे पूछते रहते हैं कि सर पीवाईक्यू का सॉल्यूशन पहले कर लेते हैं तो हमें अंदाजा हो जाएगा कि कैसा क्वेश्चन आएगा। पीवाईक्यू का सॉल्यूशन करके आपको अंदाजा नहीं होगा कि कैसा क्वेश्चन आएगा, आप बर्डन अपने ऊपर लेंगे। आपने अभी अपनी तलवार को धार लगाई नहीं है तो आप युद्ध के मैदान में जाने के बारे में सोच क्यों रहे हैं? पहले आप अपनी तैयारी कीजिए, पहले आप अपने दोनों बुक्स को कंप्लीट कीजिए और जब आप कॉन्फिडेंटली कह सकें कि हां मैं तैयार हूं और कहिए वेलकम टू माय किंगडम, आप आए क्वेश्चन, कोई भी क्वेश्चन हो मैं उसको हल कर सकता हूं। हम आपके साथ प्रैक्टिस सेट के साथ आएंगे। हम लोग पीवाईक्यू तब करेंगे तब हमारे लिए फायदेमंद होगा। अभी पीवाईक्यू करना आपके लिए वो जस्ट वेस्टेज ऑफ टाइम है, ठीक है। तो मैं एक ही एडवाइस दूंगा कि शुरुआत में पीवाईक्यू करना ही नहीं है, ठीक है। पीवाईक्यू का एनालिसिस शुरुआत में कौन करता है? जो एग्जाम दे के आया है तब वो पीवाईक्यू का एनालिसिस करता है, सॉल्यूशन पीवाईक्यू को देखता है, ठीक है। आपको देखने की जरूरत नहीं है, एक बार ट्रस्ट कीजिए और देखिए कि जिस प्रोसेस से हम लोग चलेंगे, जिस स्ट्रैटेजी के साथ चलेंगे, वो कितनी कारगर होगी, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं इस सेशन में। मैं बस इतना उम्मीद रखूंगा कि इस पूरे जर्नी में आप लोग थकिएगा मत, ठीक है। अगर आप लोग थक जाएंगे तो दिक्कत होगी, और जब भी थकावट महसूस हो, जब भी लगे कि अब थकावट सी लग रही है, अब हम आगे नहीं बढ़ सकते, तो रामधारी सिंह दिनकर की इन पंक्तियों को याद रखिएगा कि वो कहते हैं, दिशा दीप्त हो उठी प्राप्त कर पुण्य प्रकाश तुम्हारा, दिशा दीप्त हो उठी प्राप्त कर पुण्य प्रकाश तुम्हारा, लिखा जा चुका अनल अक्षरों में इतिहास तुम्हारा। जिस मिट्टी ने लहू पिया वह फूल खिलाएगी ही, कहते हैं कि जिस मिट्टी ने लहू पिया वह फूल खिलाएगी ही, अंबर पर घन बन छाएगा ही उच्छ्वास तुम्हारा। और अधिक ले जांच देवता इतना क्रूर नहीं है, थक कर बैठ गए क्यों भाई मंजिल दूर नहीं है, थक कर बैठ गए क्यों भाई मंजिल दूर नहीं है। तो इस मंजिल को पाने के लिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास से, ठीक है। और आज की क्लास में हम करेंगे डिटेल्ड Question Paper Analysis. तो सबसे पहले पैटर्न के बारे में मैं आप लोगों को बता दूं कि, और ये आप लोगों को बेसिक जानकारी पता ही होगी, क्या है कि पेपर में आपके 50 क्वेश्चन आएंगे, अटेम्प्ट करना है 40, मतलब 10 बोनस क्वेश्चन है। और इन 10 क्वेश्चन का जो यूज करने सीख गया ना बढ़िया से, वही इस युद्ध में जीतेगा। ठीक है, इन 10 क्वेश्चन में आपको देखना होगा कि किस क्वेश्चन को हमको स्किप करना है। ठीक है, क्योंकि आपको जो समय मिल रहा है ना, बस पांच मिनट एक्स्ट्रा मिल रहा है, 40 क्वेश्चन 45 मिनट समय है। तो आप सोचिए कि उस हिसाब से आपको किस तरह से टैकल करना है अपने सिचुएशंस को। ठीक है, और उसकी तैयारी हम आप लोगों को कराएंगे। ठीक, कि कैसे समय के साथ आपको किस क्वेश्चन को छोड़ना है, किसको अटेम्प्ट करना है और कहां पे ब्लाइंड गेसेस नहीं देने हैं और कहां पे देने हैं। ठीक है, वो भी बताएंगे। ये निगेटिव मार्किंग से डरना नहीं है। लोग कहते हैं निगेटिव मार्किंग है, जो नहीं आए उसको मत कीजिए। हाँ सही बात है, जो नहीं आएगा हम उसको नहीं करेंगे, लेकिन 40 तो कम से कम आएगा। हमारी तैयारी बताएगी कि हमें 40 तो 40 आने चाहिए, तो हम स्किप करने तो सीखेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए जो पीवाईक्यू के एनालिसिस से हमें पता चला है, वो ये पता चला है कि जो मैक्सिमम क्वेश्चन आता है ना, जैसे मैंने आपको पिछले बार बताया था कि पहले साल 70% जो क्वेश्चन थे इजी थे, तो वही मैक्सिमम क्वेश्चन थे वो जनरल क्वेश्चंस रहते हैं। जनरल क्वेश्चंस का मतलब सर, जनरल क्वेश्चंस का मतलब ये होता है कि डायरेक्ट फैक्ट्स आ गए कि इंस्टीट्यूशन, जैसे मान लीजिए यूनाइटेड नेशन स्टैब्लिश कब हुआ, इसका हेडक्वार्टर कब है, ठीक है, कोल्ड वॉर एरा में दो सबसे बड़े ताकत क्या थे, क्यूबन मिसाइल क्राइसिस क्या थी, ठीक है, प्रेसिडेंट कौन था अमेरिका का जब आपका अटैक होता है अमेरिका पे, यूनाइटेड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन पे, ठीक है, ट्विन टावर पे। तो ये सब क्वेश्चंस क्या हैं, जनरल क्वेश्चंस हैं कि आप आसानी से उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं कि general to the fact book से उठाया और आपके सामने ला करके रख दिया। ठीक, कुछ क्वेश्चन पेपर्स में क्या है कि एक्सर्शन रीजनिंग आ रहा है कि आपके सामने एक स्टेटमेंट है, उसकी रीजनिंग है। अब इसमें जो है ना थोड़ा गेम होता है कि अगर मान लीजिए पूरे प्रश्न में बस चार एक्सर्शन रीजनिंग है, ठीक है, तो आप किस सिचुएशन में आप आ गए, आपके पास 10 कंफर्ट जोन है ना, 10 बोनस क्वेश्चन है, नहीं आ रहा ये वाला क्वेश्चन, ठीक है, हम इन चारों को स्किप कर जाएंगे। मेरे पास छह फिर भी अभी क्या है बफर स्टॉक में हम छह क्वेश्चन अभी भी छोड़ सकते हैं, ठीक। लेकिन एक्सर्शन रीजनिंग को कैसे किया जाता है, उसकी कैसी प्रैक्टिसेस होती हैं, वो भी हम लोगों को ध्यान देना होगा, ठीक। फिर केस स्टडी क्वेश्चन, जो बेसिकली लोग कहते हैं कि पैराग्राफ में क्वेश्चन आ गया, मैं उसको पैराग्राफ टाइप क्वेश्चन से ज्यादा अच्छे से कहना चाहूंगा कि केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन रहता है। पैराग्राफ रहता है, इजी इजी क्वेश्चंस जो आते हैं वो पैराग्राफ बड़ा रहता है। तो एक बात बताइए, आपके पास समय 45 मिनट, क्या आप उतने लंबे पैराग्राफ को पढ़ के 5 क्वेश्चंस करने जाएंगे?
अगर आपको पहले 40 क्वेश्चन एकदम आसानी से आ रहे हैं, आप टक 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 लगाए, कहानी खत्म, ठीक है। आप 30-30 सेकंड में एक एक क्वेश्चंस कर रहे हैं, एक मिनट में दो क्वेश्चन कर रहे हैं, 20 मिनट में कहानी आपने कंप्लीट कर दी। तो टाइम मैनेजमेंट भी आपको सीखना होगा, और टाइम मैनेजमेंट में किस क्वेश्चन को आपको करना है, किसको छोड़ना है, या फिर किसको करना है और किसको छोड़ना है, वो आपको समझना होगा। तो पीवाई के एनालिसिस में मैं इसीलिए कह रहा था कि आप सॉल्यूशन करके क्या फायदा मिलेगा, आपको यह पता रहना चाहिए कि क्वेश्चन जनरल टाइप के कितने आ रहे हैं। 70% मान के चलिए, 65 से 70% जो क्वेश्चन है ना वो जनरल टाइप के ही आएंगे, टू द पॉइंट आएंगे, ठीक। दूसरे जो क्वेश्चंस आएंगे वो एक्सर्जन रीजनिंग के भी आ सकते हैं, केस स्टडी के भी आ सकते हैं। एक चीज मैं आपको पहले बता दे रहा हूं, क्वेश्चंस कैसे आएंगे ये कोई भी रहे पूरे वर्ल्ड में, वो क्या करता है, वो एक अंदाजा लगाता है, अपने एक्सपीरियंस से बताता है क्या इस टाइप से क्वेश्चंस आ सकते हैं। लेकिन आप लोगों को एनटीए चाचा पे ज्यादा भरोसा करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उनके षड्यंत्र के गेमों को हम लोगों ने अच्छे तरीके से देखा है और सुना भी है, तो उन पे ट्रस्ट करना ना थोड़ा दिक्कत की बात है, इसलिए आपको पूरी तरह से तैयार रहना है। अब मैच द फॉलोइंग जो क्वेश्चन आता है वो किस तरह से आता है वो भी देखिए। मैच द फॉलोइंग में एक चैप्टर से ही आ जाता है कभी-कभी, और कभी-कभी क्या होता है 2-3 चैप्टर को मिला करके मैच द फॉलोइंग क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है। कि मैच द फॉलोइंग आ गया कि ये लीडर है और ये ऑर्गेनाइजेशन है, किसने किसकी स्थापना की, ठीक है। मैच द फॉलोइंग में आ गया कि ये युद्ध है, ये प्लेस है, कब कब कहां कहां हुआ, ठीक है, कौन सा युद्ध किस जगह पे हुआ, ठीक, या फिर युद्ध है, डेट है, उसको मिलाइए, या फिर प्रेसिडेंट है और डेट है, किस किस ईयर में रहे, ठीक। तो उन चीजों को क्या करना है मैच द फॉलोइंग में, ठीक है। तो कभी-कभी एक ही चैप्टर से आ जाता है, कभी-कभी मिक्स्ड चैप्टर से आते हैं, मतलब आपको सारे चैप्टर्स को अच्छे से क्लियर करना है, ठीक। दूसरी चीज, इंपॉर्टेंट प्लेसेस के बारे में भी क्वेश्चन आ जाता है। इंपॉर्टेंट प्लेसेस का मतलब क्या होता है सर? इंपॉर्टेंट प्लेसेस का मतलब ये होता है कि जैसे क्यूबन मिसाइल क्राइसिस कहां से हुआ, ठीक, ये परसेंटेज बहुत कम रहता है, हो सकता है 2 ही 3% हो, ठीक, लेकिन आपको जब बुक में दिया हुआ है तो आपको पढ़ने की आवश्यकता पूरी है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को टैकल करने के क्या उपाय है सर? सिंपल उपाय है, सब सारे एनालिसिस को हैंडल करने का सिंपल उपाय है कि एनसीईआरटी का जब आप एग्जाम देने बैठे उससे पहले एनसीईआरटी का आपका 10 रीडिंग होना चाहिए, ठीक है। 10 बार आप एनसीईआरटी को लाइन बाय लाइन पढ़ चुके हो और कम से कम 10 बार अपने नोट्स को रिवाइज कर चुके हो। नोट्स कैसे बनाना है वो भी हम बताएंगे, ठीक। आगे के एनालिसिस में हमें पता चला कि जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है ना वो यहां से है।
कि कीवर्ड्स और बॉक्सेस के क्वेश्चन जो है ना वो भर भर के आ रहे हैं। जैसे आप एनसीईआरटी में देखेंगे तो ये एनसीईआरटी है, यहाँ पे क्या है, पर्सनालिटीज कुछ दिए हुए हैं, ठीक है, जैसे के कामराज दिया हुआ है, उनके बारे में दिया हुआ है, तो वो कब प्रेसिडेंट रहे, ठीक है, जवाहरलाल नेहरू के बारे में दिया हुआ है, ठीक है, नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के बारे में, ठीक है, तो ये सब टीटो के बारे में दिया हुआ है। तो आपको ये कोना वाली चीजों को जो लोग निग्लेक्ट करते हैं ना, ये कितना आवश्यक है वो यहां से पता चलता है, ठीक है। उसके बाद क्या है, word meaning and full form, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है कि किनारे में वर्ड मीनिंग भी लिखा रहता है, यहीं पे कोई भी इंफॉर्मेशन दे वर्ड मीनिंग। तो अगेन सर इससे क्या निकल के आता है, इस तीनों चीजों से एक चीज निकल के आता है एनसीईआरटी। ये क्या है, इज एवरीथिंग। एनसीईआरटी क्या है, सब कुछ है। एनसीईआरटी के अलावा कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो इन सब चीजों को डिटेल्ड एनालिसिस करना होगा, ठीक है। तो क्वेश्चन पेपर का एनालिसिस का मतलब क्या होता है, मैंने पिछले दोनों सालों के पीवाईक्यू देखे, मैं इस नतीजे पे पहुंचा कि ये सब तरह के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, इन तरह के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक। अब इस तरह के क्वेश्चंस जब आते हैं तो हमें कैसे इन सारे क्वेश्चंस को हैंडल करना है वो हमारे ऊपर है, ठीक है। तो, लेकिन इस एनालिसिस के साथ निकला क्या, इस एनालिसिस के साथ ये आउटकम निकलता है कि what is NCERT, NCERT is everything, NCERT ही आपका सब कुछ है। एक डिस्क्लेमर के साथ मैं कहना चाहूंगा कि अपने इस प्रिपरेशन के समय को नष्ट मत कीजिएगा दूसरे बुक्स को फॉलो करने के लिए। अभी प्रैक्टिस सेट्स की बुक, बुक भी मत खरीदिएगा। जब आप पूरी तरह से तैयार हो जाएंगे कि आपकी दोनों बुक्स कंप्लीट हो जाएंगी, कम से कम 10 रीडिंग्स आप कर लिए रहेंगे, तब आप जो है क्या कीजिएगा, तब आप जो है बुक्स खरीदिएगा, प्रैक्टिस सेट कीजिएगा। अभी करने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। और जो व्यक्ति आपको बोले कि चलिए हम लोग क्या करते हैं, पीवाईक्यू का एनालिसिस कर लेते हैं, सॉल्यूशन कर लेते हैं, या फिर हम लोग आगे देख लेते हैं कि चीजें कैसी चल रही हैं, उसके बाद हम क्या करते हैं, हम उसके बाद देखेंगे कि क्या पढ़ना है, तुरंत उस आदमी को क्या कीजिए, ब्लॉक कीजिए, ठीक, तुरंत उस व्यक्ति को ब्लॉक कीजिए कि भैया नमस्कार, आप दूर जाएं, ठीक है। ये देखिए क्या है, ये आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक, कि दोनों बुक्स के दोनों पार्ट के, ठीक है, दोनों पार्ट का जो हमने जितने भी हमारे पास अवेलेबल क्वेश्चंस रहे, ठीक, उन क्वेश्चंस के साथ हमने क्या देखा कि किस चैप्टर से कितने कितने क्वेश्चंस आए।
अब मैं आपको एक चीज दिखा रहा हूं कि आप बहुत जगह एनालिसिस देखिएगा, आप बहुत जगह पीवाईक्यू का सॉल्यूशन कीजिएगा। पीवाईक्यू का सॉल्यूशन ही क्यों करना है, एनालिसिस तो यहां पे है आपके सामने। क्या है कि वर्ल्ड वॉर से देख रहे हो 2 1 3 2 4 2, सर कोई रैंडम नंबर तो नहीं है। हाँ, एक में 5 भी आ गया, एक में 2 भी आ गया है। हाँ सर, ये तो कोई रैंडम नंबर नहीं। सर सबसे खतरनाक तो सिक्योरिटी वाले में है कि अगर कोई टीचर बोल दे कि ये तो इजी चैप्टर, इससे ज्यादा क्वेश्चन नहीं आता है। सर सही बोला है, 1 1 3 आया, 9 आ गया। आप देखेंगे, मैं ये आप लोगों के लिए लाना नहीं चाह रहा था क्योंकि आप लोग बहुत सारे लोग टेंशन में भी आ जाएंगे, लेकिन एक चीज मैं आपको यहां से कंफर्म क्या बताऊं पता है, ये बताना चाह रहा हूं यहां से कि इस पूरे एनालिसिस में आप ये ध्यान दीजिए कि कहीं से फिक्स्ड नहीं है कि किस चैप्टर से कितना क्वेश्चन आएगा। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब चीख चीख के एनसीईआरटी आप लोगों को के लिए कह रही है और एनटीए आप लोगों को कह रही है कि हम जो कह रहे हैं वही इंपॉर्टेंट है। एनसीईआरटी भी कह रही है कि हम जो कह रहे हैं ना, हम जो हैं वही इंपॉर्टेंट है, बाकी कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। मैं बस आपको एक्सप्लेन करूंगा, काम आपका होगा कि आपको एनसीईआरटी की रीडिंग करनी है। तो ये होता है पीवाईक्यू एनालिसिस, समझे? तो दूरी मेंटेन कीजिए कि पीवाईक्यू एनालिसिस में पीवाईक्यू सॉल्यूशन नहीं होता है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, एनालिसिस किया जाए। चैलेंजेस ऑफ नेशन बिल्डिंग, कोई रैंडम आप देखिए कहां से आप बता सकते हैं, इससे आप एवरेज निकालिए। क्या निकालेंगे आप एवरेज? आप एवरेज निकाल लेंगे सर 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, 10 को डिवाइड कर देते हैं सबका सम से, तो हो सकता है एक चैप्टर से इतना क्वेश्चन मिनिमम आ सके। कुछ नहीं, आप क्या कर सकते हैं, आप तैयारी ऐसे कीजिए कि इस चैप्टर से अगर एक क्वेश्चन आएगा तो भी मैं करूंगा, अगर इससे 10 क्वेश्चन आएगा तो भी मैं करूंगा। ये सब काम करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, कि एक इससे तो 2 लगभग आता है, इससे 3 आता है, इस पे ज्यादा ध्यान देते हैं, इस पे 4 आता है, कम ध्यान देते हैं। अगर इस जाल में आप फंसे तो बता रहे हैं कि इस जाल से आप निकल के पार नहीं आ पाइएगा, ठीक है। तो आपकी जिंदगी, मैंने इंट्रोडक्शन क्लास में कहा था ना कि द फ्लोर इज योर, आपको ही बनानी है और आपको ही बिगाड़नी है। तो जो निर्देश, दिशा निर्देश होते हैं वो सही लीजिए, गलत दिशा निर्देश मत लीजिए, ठीक। अलर्ट, डेंजर क्या है, बहुत कम क्वेश्चंस मिले, लेकिन ये जो हमको एनालिसिस मिला ना, ये कुछ ऐसा एनालिसिस था जो बहुत दिक्कत वाला एनालिसिस था। क्या एनालिसिस था सर? एनालिसिस था एक दो क्वेश्चंस में, एक दो सब्जेक्ट्स में, ठीक है। हमें क्या मिला कि कुछ क्वेश्चन आ रहे हैं कि जैसे मान लीजिए कीवर्ड्स क्या क्या आ रहे हैं, फॉल्स, रॉन्ग, उसके बाद not correct, incorrect, right, true.
ठीक है, मतलब कि क्वेश्चन आ जा रहे हैं कि which of the following statement is not correct. ठीक है, कि इनमें से कौन सा स्टेटमेंट जो है, कौन सा वक्तव्य जो है वो सही नहीं है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब क्या ये है कि इस तरह के डेंजर सिचुएशन वाले क्वेश्चन में निन्यानवे परसेंट बच्चे गलत करते हैं। हम लोग जब वरदान बैच फेज वन में बच्चों का टेस्ट भी ले रहे थे ना, तो मैक्सिमम लोग इसी वाले क्वेश्चन में फंस रहे थे। तो बाबू इसकी भी प्रैक्टिस उतनी ही जरूरी है जितनी बाकी चीजों की भी है, क्योंकि मैं एक बार फिर आप लोगों को बता दूँ कि एनटीए क्या करेगा कुछ नहीं पता, और ये वैलिड है। अगर ये क्वेश्चन ऐसा पूछ दे रहा है तो क्या गलत कर रहा है, पूछ सकता है, बस आपको प्रैक्टिस करने आना चाहिए कि इन क्वेश्चंस को हैंडल कैसे करें। मान लीजिए एक क्वेश्चन आ गया कि which of the following statement is incorrect, कि नीचे दिए गए वक्तव्य में कौन सा सही नहीं है। क्या अंतर है which of the following is not correct और which of the following is incorrect. आप जब which of the following is incorrect देखिएगा तो आप पहला पढ़िएगा सर ये भी सही है, दूसरा ये भी सही है, तीसरा ये भी सही, चौथा गलत है सर। उसको आप क्या कीजिएगा, ये निकालने में आसान होगा आंसर, लेकिन which of the following is not correct, ये ऐसा वाक्य लग रहा है ना कि दो मिनट लग जाएगा सोचने में कि कहना क्या चाह रहे हो। ठीक है, तो ये है आपके पीवाईक्यू का एनालिसिस। इस एनालिसिस से रिजल्ट क्या आया? इस एनालिसिस से बाबू रिजल्ट ये आया कि जब मैं आपके लेक्चर्स लूंगा ना तो उसको रामचरितमानस की कथा की तरह सुन के भूल मत जाइएगा। एक लेक्चर कंप्लीट करने के बाद आपका ये काम रहेगा कि आप जितना मैं पढ़ा रहूंगा उसकी बुक रीडिंग करें। अब मैं चैलेंज दे रहा हूं कि कम से कम आपको दस बुक की रीडिंग करनी है। दस बुक की रीडिंग मतलब दस बार एनसीईआरटी की रीडिंग कम से कम आपको करनी है, उससे ज्यादा कर सकें तो बहुत बढ़िया। ठीक है, और बाकी अगर कोई भी चाह रहा है कि वो हमारे साथ ऑनलाइन बैचेस के साथ जुड़े, या फिर हम लोग ऑफलाइन भी हैं, ऑफलाइन बैचेस के साथ जुड़े, तो वो हमारे साथ जुड़ सकता है। और आप लोगों को पता है कि हम लोग इस पूरे जर्नी में आपके साथ जब तक आपका एडमिशन हो नहीं जाता तब तक रहते हैं। ठीक है, तो आप अगर आप चाह रहे हैं कि आप ऑफलाइन भी जुड़ सकें तो आप जुड़ सकते हैं। ऑफलाइन की भी क्लासेस चल रही हैं, हम लोग ऑफलाइन की भी क्लासेस कंडक्ट करा रहे हैं, ऑनलाइन की भी क्लासेस हम लोग कंडक्ट करा रहे हैं। तो जो भी आपकी मन हो, जो भी आपकी इच्छा हो, आप जुड़ सकते हैं। और कितने लोगों की सक्सेस स्टोरी हमसे जुड़ी है, हम ये नहीं कहेंगे कि हमारे सक्सेस स्टोरी इन लोगों से जुड़ी है, इन्होंने जो मेहनत किया है because of them we are being recognised. ठीक है, तो इनके सक्सेस स्टोरी बहुत सारे लोग हैं, कुछ का ही हम लोग लगा पाते हैं। ठीक है, तो बहुत तकलीफें भी होती हैं, सब, सब लोग कमेंट बॉक्स में आते हैं सर मेरा फोटो नहीं है।
तो इतना ध्यान रखिएगा कि बहुत जिम्मेदारी के साथ हम लोग चलते हैं। तो आप यदि आपको जुड़ने की इच्छा हो तो आप जुड़ सकते हैं, ठीक है। तो हमने सिलेबस कंप्लीट किया, हमने क्या किया, क्वेश्चन पेपर की एनालिसिस भी कर ली। Now it's time to look at the strategy, और अगले वीडियो में हम लोग स्ट्रेटेजी के साथ आएंगे कि political science को हैंडल करने की बेस्ट स्ट्रेटेजी क्या है। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, माता-पिता का ध्यान रखिए। Thank you so much. उम्मीद करता हूं आपको ये सेशन बढ़िया लगा होगा। बहुत बहुत धन्यवाद।